हाई फ्रेंट्स वेल्कम तो मैं चैनल रेस्लिंग बात्षा मैं हूँ यश तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कि क्या कल की रॉमेंड कैशिन करने वाले हैं आपना मनी इन दे बैंक और युनिवर्सल चैंपियन रोमन रेंग्स दोस्तो मेरे पास बहुत बड़ी एन एक्स्प्रोसिव न्यूज है जो सुनकर आप एकदम शौक हो जाएंगे दोस्तो क्या ब्रॉमेंड कैशिन करने वाले है रोमन रेंज पर कल की रॉम में और बनने वाले है आपके निव युनिवर्सल चैंपियन ये हम आपको बताएंगे इस वीडियो में और रो के प्रिव्यू के बारे में भी दोस्तो समर्स्लैम के बाद का रो काफी कॉन्ट्रोवर्शल और हिस्टोरिक रहता है और जैसे कि आपको पता है कि जॉन सिनर, अंडर डेगर ऐसे बड़े लेजन्स का कोई भी एंगल नहीं है तो फिर डबो डबलुई को करन्ट रोस्टर में ही कुछ हिस्टोरिक और एपिक करना होगा तो दोस्तो ये रहे कल के जबरदस रो के प्रिव्यू दोस्तो जैसे हमने आज समर स्लैम में देखा कि कैसे B team ने हरा दिया रिवाइबल को और रिटेन किया अपना रोटक्टिम चैमिंशिप्स B team को चैमियंज इसलिए बनाया गया है क्योंकि दुसरी और कोई चैमियू नहीं है दोस्तों Summer Slam में हमने देखा कि कैसे Seth Rollins ने हरा दिया Dolls Ziggler को और वो बन गई फिर से Intercontinental Champion और जिस सरह से Dolls Ziggler गुस्ते में थे उनकी हार की बात तो फिर हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि Dolls Ziggler कलकी Raw में उनका Rematch Closs race करें और अगर दोस्तों ये Rematch होती है कलकी Raw में तो आप Dolls Ziggler को Championship फिर से जीता हुए एक्सपेक्ट मत करिए दोस्तों आज की Summer Slam में हमने देखा कि Ronda Rousey ने हरा दिया Alexa Bliss को और वो बन गई आपकी New Raw Women's Champion तो फिर दोस्तों कलकी Raw में दिख सकता है कि Alexa Bliss अपना Rematch मांगे for Raw Women's Championship नटैला को छोड़कर दूसरी कंटेंडर हो सकती है Ember Moon दोस्तों Summer Slam में Brock Lesnar की Shocking हार हुई और Roman Reigns बन गया आपके New Universal Champion अब तक कोई भी News ने आई है दोस्तों कि Brock Lesnar ने Resign किया या फिर नहीं WWE के साथ बट हमें कल Raw में Brock Lesnar का Last Appearance देखने मिल सकता है और Probably हमें कल ही पाता चलेगा कि Brock Lesnar ने Resign किया है या फिर नहीं Otherwise हमें Brock Lesnar का एक Farewell Promo देखने मिलेगा जैसे कि आपने Summer Slam में देखा कि Roman Reigns ने कैसे हराया Brock Lesnar को और कैसे बन गए वो New Universal Champion और शॉकिंग लिए हमें Brock Lesnar का Cash-In देखने नहीं मिला एट Summer Slam और जैसे कि Brock Lesnar ने Summerslam में कहा था कि वो एक डरपोक नहीं है जो वो Cash-In करे उनका Money in the Bank Contract जब Universal Champion एकदम कमजोर हो क्योंकि वो एक Monster है और वो Face to Face Cash-In करेंगे अपना Money in the Bank Contract तो फिर दोस्तों हम ये Expect कर सकते हैं कल की Raw में कि जब Roman Reigns प्रोमो कट कर रहे होंगे कि उन्होंने कैसे हरा Brock Lesnar को और बने Universal Champion तभी Bronze Roman की Music बजेगी और वो आ सकते हैं अपना Money in the Bank Contract Cash-In करने तो फिर एक Hard-Fot Match में Bronze Roman हरा देंगे Roman Reigns को और बन जाएंगे आपके New Universal Champion ये इसलिए हो सकता है क्योंकि Vince McMahon Roman Reigns को Underdog दिखाना चाहते हैं और दोस्तों प्रोबेबली सभी फैंस शॉक थे Bronze Roman के No Cash-In की वज़े से at Summer Slam तो फिर दोस्तों शायद कल की Raw में हमें Bronze Roman का Cash-In देखने मिल सकता है on Roman Reigns और फाइनली वो बन जाएंगे आपके New Universal Champion in a Controversal Way पर दोस्तों ये सब कुछ 100% फिक्स नहीं है बस स्पेकुलेशन से कल की Raw के लिए तो फिर आमें देखना होगा कि Vince McMahon क्या decision लेते है कल की Raw में तो दोस्तों आप मुझे comment section में बताईए क्या आपको कैसी लगे हमारी वीडियो और मुझे comment section में दो चीज़ों के बारे में बताईए फर्स्ट क्या आप Bronze Roman का Cash-In देखना पसंद करेंगे और Universal Champion Roman Reigns और सेकेंड आप कितने excited है कल की धासू होने वाली Monday Night Raw के लिए So guys, please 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 like, comment, share and subscribe to our channel Wrestling Bacha Peace out